बच्चों, कैसे हो आप सब? सब ठीक? तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। एक समय की बात है, भारतीय जंगल के दिल में एक चतुर खरगोश नामक राजा और एक शक्तिशाली बाघ नामक राजन रहते थे। आकार और शक्ति में भिन्न होने के बावजूद राजा और राजन सबसे अच्छे दोस्त थे। वे कहानियां, हंसी मजाक और खाने पीने के साथ साथ समय बिताते थे, एक असामान्य लेकिन टूटने वाली मित्रता की नींव रखते हुए। जंगल के अन्य जानवर इस असामान्य दोस्ती के बारे में हैरान थे। कैसे एक कामपील खरगोश एक डरावने बाघ के साथ दोस्त हो सकता है? वे एक दूसरे के बीच उद्गार करते रहते थे। राजा और राजन ने इन अफवाहों का ध्यान नहीं दिया, क्योंकि उन्हें यह मालूम था कि सच्ची मित्रता दिखावे से नहीं बंधती। एक दिन जंगल में एक गंभीर सूखा आ गया, जिससे खाने और पानी की कमी हो गई। जानवर बेहद परेशान हो गए और सीमित संसाधनों के लिए झगड़ने लगे। राजा और राजन इस असहमति की दृष्टि को देखकर बातचीत करने का निर्णय लिया। राजा, जो संसाधनशील और तेज बुद्धि वाले थे, राजन के पास एक योजना के साथ पहुंचे। मेरे प्रिय मित्र राजन, हमें अपने सहयोगी जीवों की मदद करने के तरीके की तलाश है। मेरे पास एक विचार है, लेकिन मुझे आपकी शक्ति और बुद्धिमत्ता की आवश्यकता है। करुणामयी और रुचिरे से सुनने में राजन ध्यान से सुन रहे थे, जैसे कि उनके दिमाग में कुछ घट रहा हो। खरगोश ने समय बर्बाद किए बिना यह योजना बताई कि वे दूरस्थ एक चरण में जाएं, जो अपने हरे भरे और पानी की स्रोत के लिए जाना जाता है। वहां उन्हें खाने और पानी को साझा करने के लिए एकता और सहयोग का माहौल बनाने का योजना था। राजन ने राजा की करुणा और योजना की सराहना की और योजना में सहमति दी। राजा की पीठ पर बैठे खरगोश के साथ वे अपनी यात्रा पर निकले। यात्रा लंबी और कठिन थी, लेकिन उनका संकल्प और साझा काम में सफलता प्राप्त करते रहा। आखिरकार वे मैदान में पहुंचे और उनकी आंखें उसकी सुंदरता की दृष्टि में बढ़ गईं। राजा फल, मेवे और बेर इकट्ठा करते हुए विचरण कर रहा था, जबकि राजन ने अपने शक्तिशाली पंजों का उपयोग करके एक चैनल खोदा, जिससे निकटवर्ती नदी से पानी एक संग्रहालय में दिखाया जा सकता है। जल्द ही मैदान को विपुलता का स्वर्ग बना दिया गया। जैसे ही वे अपने संग्रहण से जंगल में लौटे, उनके आत्मा में साथी जानवरों की मदद करने की ख्वाहिश फैल गई। अब बांटने के लिए खाद्य और पानी की विशाल धरोहर से सब कुछ बेहद उत्साहित और कृतज्ञ थे। पहले बिखरी हुई जंगल अब सहमति और सहयोग में विकसित हो रहा था और राजा और राजन की मित्रता एकता और करुणा का उदाहरण बन गई। हालांकि सबको खुशी नहीं थी। एक ईर्ष्या और चालाक सियार नामक जगन उनकी कमाई की अच्छाई से ईर्ष्या करने लगा। उसने एक खराब योजना बनाई। उसने दावा किया कि राजा और राजन ने संसाधनों को खुद के लिए चुराया है। जंगल के अन्य जानवर विश्वास और संदेह के बीच खिंचकर उनके पास आए।
राजा और राजन शांत रहे, आवाज देने की अनुमति देते हुए। फिर उन्होंने सबको मैदान में ले जाया, जहां उन्होंने अपने पोषण के स्रोत की खोज की। सच अनिवार्य था और जगन की दड़ की पर्दाफाश हो गई। जंगल के जानवर ने अपनी संदेह के लिए माफी मांगी और राजा और राजन की अथक मित्रता की सराहना की, जो अखंडता और करुणा की शक्ति थी, जो किसी भी कठिनाई को भी पार कर सकती थी। और इस प्रकार भारतीय जंगल के दिल में चालाक खरगोश और बुद्धिमान बाघ की कहानी जिंदा रही, आने वाली पीढ़ियों को यह याद दिलाते हुए कि दिखावा भ्रामक हो सकता है और सच्ची मित्रता यह सब परिस्थितियों को पार कर सकती है। छालो यार, मस्ती करके शेयर करो और सब्सक्राइब हो जाओ। ऐसे ही अपडेट्स के चक्कर में पड़ते रहो, धमाल मचाते रहो।